हेलो फ्रेंड्स, तो हम आप बात करेंगे मानहानि के बारे में। दोस्तों, जो पुरानी आईपीसी के अंतर्गत मानहानि को परिभाषित किया गया था 499 के अंतर्गत, लेकिन अब नई जो BNS आई है भारतीय न्याय संहिता के अंतर्गत, अब इसको 356 में परिभाषित किया गया है। 356 में बताया गया है कि मानहानि क्या होती है, मानहानि कब होती है, मानहानि कौन, मानहानि के लिए कौन आवेदन कर सकता है, कि किसकी कितनी मानहानि होती है, मानहानि सिविल होती है, क्रिमिनल होती है, इन सभी प्रोसीजरों को मानहानि अब 356 bns के अंतर्गत परिभाषित किया गया है, दंडित करने का प्रावधान बताया गया। तो दोस्तों कहीं मत जाइए, video को पूरा देखिए। इस video में मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ मानहानि के सारे प्रोविजन जो नए कानून के अंतर्गत आ चुके हैं या आने वाले हैं, जो नया कानून लागू हो गया है तो उसके अनुसार सारी बातों को मैं डिटेल में चर्चा करने वाला हूं। दोस्तों मैं जानकी निषाद एडवोकेट आप सभी का अपने पसंदीदा YouTube channel law education GK में स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए चलो सब्सक्राइब कर लीजिए, video को like कर लीजिए और हो सके तो एक share कर लीजिए। चलिए दोस्तों video को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों सबसे पहले बताएं, जो नया कानून आ रहा है उसमें मानहानि की धारा जो है भारतीय न्याय संहिता के अंतर्गत 356 के अंतर्गत दी गई है। और मानहानि क्या होती है, कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के ऊपर झूठा लांछन लगाता हो या गाली देता हो या अपमानित करता हो या झूठी एफआईआर कराता हो, झूठी आरोप लगाता हो, ऐसा कोई व्यक्ति अगर कोई झूठी बात से किसी को अपमानित करने के उद्देश्य से कहता हो, उसे ही मानहानि कहते हैं। सिंपल सी बातों में है दोस्तों, झूठा लांछन लगाना मानहानि होता है, झूठा एफआईआर करना मानहानि होता है, लेकिन जब वो साबित हो जाए कि झूठा है तब उसके बाद मानहानि होता है। तो इस तरह से अगर कोई व्यक्ति करता है तो वह एक मानहानि के अंतर्गत आता है, जिससे कि आपकी ख्याति को, आपकी संपन्नता को ठेस पहुंचती हो। कोई व्यक्ति आपकी संपत्ति के खिलाफ अगर कुछ अपशब्द बोलता है तो अभी एक मानहानि होती है। किसी समुदाय के ऊपर बोलता है तो यह भी एक मानहानि होती है। किसी धर्म के ऊपर बोलता है तो यह भी एक मानहानि होती है। किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाता है तो वह भी एक मानहानि होती है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि यहाँ तक आपको बात स्पष्ट समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों बात करेंगे मानहानि के लिए आप किस तरह केस कर सकते हैं। मानहानि के लिए दोस्तों सिर्फ आप दो तरह केस कर सकते हैं, पहला तो सिविल होता है, दूसरा क्रिमिनल होता है। जी हाँ दोस्तों, सिविल में आप उससे मुआवजे की मांग कर सकते हैं कि मेरी 10 लाख रुपए का मानहानि हुई, मेरी 50 लाख रुपए की मानहानि हुई, मेरी 1 लाख रुपए की मानहानि हुई है, तो आप उससे मुआवजे की मांग कर सकते हैं सिविल सूट दाखिल करके। दूसरी बात दोस्तों, क्रिमिनल केसेस होती हैं जिसमें आप केस करके उन्हें सजा दिलवा सकते हैं, जेल भिजवा सकते हैं। तो हम इन सभी बातों को समझेंगे कि जेल भिजवाने के लिए सेशन ट्रायल होता है या मजिस्ट्रेट ट्रायल होता है, इन सभी बातों को हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो कहीं मत जाइए, video के साथ बने रहिए। अगर यहाँ तक आपको video पसंद आई है तो आप like कर दीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों video को आगे बढ़ाते हैं कि मानहानि कौन कर सकता है। सबसे पहली बात होती है कि मानहानि कौन कर सकता है। दोस्तों मृतक व्यक्ति के खिलाफ अगर कोई व्यक्ति अपशब्द बोलता है तो वह एक मानहानि होती है। और मानहानि अगर कोई मर गया व्यक्ति, जैसे मान लीजिए कोई मृतक व्यक्ति है और उसको कोई बोल दे बहुत खराब व्यक्ति था, बहुत बहुत पदचलन था, ऐसा था, हमारा था, कुछ भी बोल दे। तो जैसे दोस्तों मरने के बाद सभी लोग अच्छे हो जाते हैं, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद कोई बुराई करता है, बेइज्जती करता है, अपमानित करता है, तो वह एक मानहानि होती है और उस मानहानि करने वाले व्यक्ति के खिलाफ उस मृतक व्यक्ति के परिवार के लोग मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं। पहली पॉइंट दोस्तों हो गई। दूसरी पॉइंट की अगर बात करें, कंपनी, समुदाय या ग्रुप का सदस्य की कोई इनका कोई अपमान करता है तो वह मानहानि होती है। जैसे कोई ट्रस्ट हो गया, उसकी कोई बेइज्जती कर रहा हो, क्या बहुत बेकार ठग है, फ्रॉड है, ये है, वो है, झूठा है, या कोई कंपनी है तो उसकी कोई बेइज्जती कर रहा हो तो ये भी एक मानहानि होती है। तो कोई ग्रुप समुदाय हो उनकी भी मानहानि होती है। अगर ऐसा कोई करता तो उस कंपनी, ट्रस्ट या समुदाय का सदस्य उस व्यक्ति के खिलाफ केस दर्ज करवा सकता है, चाहे सिविल का, चाहे क्रिमिनल का, चाहे एक ही केस दर्ज कराएगा, चाहे सिविल कराएगा चाहे क्रिमिनल कराएगा, दोनों केस दर्ज नहीं कराएंगे, क्योंकि आर्टिकल 21 के अंतर्गत हमें अधिकार दिया गया है कि किसी व्यक्ति के ऊपर एक ही तरह का केस दर्ज किया जा सकता है किसी एक अपराध के लिए। दोस्तों कोई इशारा करते हैं, जैसे कोई इशारा करे फला व्यक्ति चोरी किया है, ऐसा कोई इशारा करे कि फला व्यक्ति तुमको गाली दे रहा था, इशारे में कोई बताए, झूठी बात बता रहा हो, तो वहां पर मानहानि होती है। दोस्तों अगर ऐसा कोई व्यक्ति मानहानि करता है, इस व्यक्ति को खिलाफ भी एफआईआर दर्ज होगी और उसके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा। दोस्तों मानहानि के लिए एफआईआर दर्ज नहीं होता, बरसा कोर्ट में आपको जाना होता है, कोर्ट के अंतर्गत ही उनके खिलाफ मुकदमा दायर करने कर, किया जाता है। तो दोस्तों अगली बात करें डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। जैसे आपने डायरेक्ट किसी को मानहानि किया हो या इनडायरेक्ट किया हो, जैसे कह दो हमको पता था कि फला व्यक्ति चोर है, हमको पता है कि ये व्यक्ति ये है, मतलब उसको ना पता हो लेकिन आप उसकी बुराई कर रहे हो, तो ये भी मानहानि होती है और ऐसा करने वाले व्यक्ति को मानहानि के तहत दंडित किया जा सकता है। अब दोस्तों बात आती है कौन कौन मानहानि का मुकदमा कर सकता है। दोस्तों बच्चों के माता पिता, यानी कोई बच्चा 18 वर्ष से कम उम्र का है, उसकी अगर मानहानि हुई है तो उसके माता पिता मुकदमा दर्ज कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, अगर आ, किसी एडल्ट, जैसे कोई सामान्य व्यक्ति है 18 साल से ऊपर का है, तो वह खुद जाकर मानहानि का मुकदमा अपना करवा सकता है। दूसरी बात दोस्तों, जो बुजुर्ग हैं, चलने फिरने में असमर्थ हैं, वृद्ध व्यक्ति हैं, अगर उनकी कोई मानहानि करता है तो उनके परिवार के सदस्य जाकर के मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं, या कोई व्यक्ति जिनको वह हायर करता हो तो मानहानि के लिए मुकदमा दर्ज करा सकता है, चाहे सिविल का चाहे क्रिमिनल का। दोस्तों यहाँ तक बात समझ में आई। दोस्तों यह जो प्रोसीजर होता है ना, BNS यानी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 222 के अंतर्गत होता है, यानी जो सीआरपीसी के बाद BNS आई है, BNSS, इसके अंतर्गत 222 के अंतर्गत आप मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं इस प्रोसीजर के अंतर्गत। अगली बात करेंगे दोस्तों, मानहानि कब नहीं होती है। अब तक तो हमने बताया कि मानहानि क्या होती है, कब होती है, अब बताएंगे मानहानि कब नहीं होती है।
दोस्तों, पहला पॉइंट अगर हम बताएं, सच बोलने वाले के खिलाफ। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति सच बोलता है, जैसे फला व्यक्ति चोरी किया है, मैंने देखा है, वह सच बोल रहा है, तो उसके खिलाफ आप मानहानि नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, लोक सेवक के खिलाफ अगर शिकायत आप करते हैं तो मानहानि नहीं होती। जैसे मान लीजिए आपने एफ आई आर दर्ज करवाने गया, पुलिस ने एफ आई आर दर्ज नहीं किया, तो आप एस पी साहब के यहाँ गए कि फला थाने का अध्यक्ष, थानाध्यक्ष महोदय मेरा एफ आई आर नहीं दर्ज कर रहे हैं, तो वहां पर एक पुलिस वाला नहीं कह सकता कि मेरी मानहानि हुई है, क्योंकि आप लोक सेवक के कर्तव्यों को जो भूल करके नहीं काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ अगर आप शिकायत दर्ज कराते हैं तो मानहानि नहीं होती है। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर उनके आप पर्सनल लाइफ के साथ खिलवाड़ करें तब मानहानि हो सकती है। लोक सेवक के पर्सनल लाइफ के साथ आप टचिंग नहीं कर सकते, आप उनके साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं। उसी के ना किसी व्यक्ति के खिलाफ, किसी भी परिवार के खिलाफ, किसी भी पर्सनल लाइफ के खिलाफ आप कभी ऐसा कोई अपशब्द ना बोले जिससे कि उसकी मानहानि होती हो, वह अपमानित होता हो, समाज में अपमानित होता हो। ठीक है, अगली अगर बात करेंगे हम, जानना चाहती है। तीसरा पॉइंट है जानना चाहती है। अब क्या जानना चाहती है, जैसे आप न्यूज रिपोर्टर हैं, अब आप डायरेक्ट किसी को मुंह पर लगाइए, जनता आपसे जानना चाहती है कि आप चोर हैं। इस तरह की अगर कोई डायरेक्ट सवाल पूछे क्या आप चोर हैं, क्या आपने घूस लिया है, बताइए, जनता जानना चाहती है। जहां पर जनता जानना चाहती है वहां पर मानहानि नहीं होती है। यानी किसी भी न्यूज रिपोर्टर के ऊपर कभी एफ आई आर नहीं हो सकती मानहानि का, क्योंकि न्यूज रिपोर्टर डायरेक्ट किसी से भी कोई क्वेश्चन पूछ लेते हैं। मोदी से, मोदी जी आप चोर हैं, ऐसा नहीं, उनके ऊपर एफ आई आर नहीं दर्ज करी जाती है न्यूज रिपोर्टरों के ऊपर। तो दोस्तों, जहां पर जनता जानने का बात होती है वहां पर मानहानि नहीं होती है। तीसरी अगर बात करें दोस्तों, कोर्ट की रिपोर्ट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई कोर्ट रिपोर्ट देती है, जजमेंट देती है, तो उसके ऊपर मानहानि नहीं होती। जैसे मान लीजिए कोई कोर्ट एफ आई जजमेंट की और किसी व्यक्ति को दोषी करार दिया, किसी व्यक्ति को बरी कर दिया, तो जो भी दूसरा पक्ष निराश हुआ है या पहला पक्ष निराश हुआ है, ये नहीं कर सकता कि मैं इस पर मानहानि करूंगा। आप बिल्कुल मानहानि का मुकदमा नहीं कर सकते, क्योंकि कोर्ट का प्रोसीजर था, उसमें एक को सच होना था, एक को झूठ होना था, तो वहां पर मानहानि की बात नहीं हो सकती है। अब बात करेंगे दोस्तों कोर्ट की कार्यवाही के दौरान, जैसे कोर्ट की दवाई कार्यवाही के दौरान कोई अगर गवाह करता, गवाही आकर गवाही करता व्यक्ति कि फला व्यक्ति ने चोरी किया, मैं अपनी आंखों से देखा हूं, और बाद में वो व्यक्ति बरी हो जाता है जिसके ऊपर इल्जाम लगा होता है, और वह व्यक्ति गवाह के ऊपर केस नहीं कर सकता है, क्योंकि वह कोर्ट की एक प्रोसीजर थी। कोर्ट में कहा झूठ हुआ सच हुआ अलग बात है, लेकिन उस दौरान कोर्ट की कार्यवाही के दौरान आप मानहानि का मुकदमा नहीं कर सकते, भले ही आप बाइज्जत बरी हो गए हो। दोस्तों अगली बात, अगर राय मांगते हैं, जैसे राय मांगने का मतलब मैं एक यूट्यूबर हूँ और आपसे कह दूं कि आप बताइए, कमेंट में करके बताएं कि ये video कैसी लगी आपको, तो आप कुछ बोल देंगे तो यह मानहानि मैं नहीं कर सकता कि आपने मेरा अपमान किया है। दूसरी बात दोस्तों, अधिकार रखने वाला व्यक्ति। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति आपके ऊपर अधिकार रखता है तो वह मानहानि नहीं होती। जैसे कोई टीचर है, कोई स्टूडेंट को कहता है कि अबे गधे पढ़ ले नहीं तो फेल हो जाएगा, तो यह उसका अधिकार है, वह आपको गधा बेशक बोला लेकिन आप उसके ऊपर मानहानि का मुकदमा नहीं कर सकते हैं।
आपके ऊपर स्नेह रखने वाला कोई व्यक्ति, जैसे कोई आपको अपना समझता हो, आप उसके ऊपर मानहानि नहीं कर सकते। जैसे माँ सुबह उठाती है, अबे गधे उठ जाओ, अबे निठल्ले उठ जा, सुबह हो गई है, नहीं उठ रहा है, तो यहाँ पर आप मानहानि का मुकदमा उसके ऊपर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वह माँ का प्रेम है, स्नेह है, माँ आपको दुलार में कह रही है, तो इसलिए वह अपनापन दिखा रहे है, इसलिए मानहानि का मुकदमा आप नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात, सेल्फ डिफेंस में कोई अगर मानहानि करता है तो वहाँ पर आप केस नहीं कर सकते हैं। सावधान करने के लिए अगर कोई व्यक्ति आपको कह रहा है तो वहाँ पर आप मानहानि का मुकदमा नहीं कर सकते हैं। तो इन दोस्तों दस जो मैं बताया हूँ आपको, इनमें अगर कोई मानहानि करता है तो आप मानहानि का मुकदमा नहीं कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको कोई नाम बिगाड़ता है, क्या डोलो मोलू, ए मोटे कैसा है, तो ये मानहानि हुई। कोई पतली सी लड़की जा रही है, क्या पेंसिल से दिख रही हो, तो वो मानहानि हुई, उसके खिलाफ मुकदमा हो सकता है। नाम बिगाड़ रहा है तो मुकदमा होगा पक्का, तो एक मानहानि होगी। इसके लिए आप सिविल का मुकदमा कर सकते हैं, क्रिमिनल का मुकदमा कर सकते हैं, किसी कोई एक मुकदमा कर सकते हैं। दोस्तों अगली बात करेंगे हम कि अब सजा की बात करेंगे कि मानहानि करने पर क्या सजा होगी। जी हाँ दोस्तों, दो साल का सजा होगा और जुर्माने से भी दंडित किया जा सकता है। अगर किसी नेता, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या किसी बड़े स्तर के नेता के ऊपर आप मानहानि करते हैं तो दो साल की सजा और जुर्माना होगा, और साथ साथ इसका जो ट्रायल होगा सेशन कोर्ट में होगा। दूसरी बात दोस्तों, अगर इशारा करते हैं कोई आदमी के, कोई आदमी का आप अपमान करते हैं तो उसमें दो साल की सजा, जुर्माना और इसका जो ट्रायल होगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के अंतर्गत होगा। तीसरे दोस्तों बात करते हैं, अगर लिखना, लिखा हुआ कोई बात है, अगर वहां पर कोई अपमान होता है तो उसकी भी सेम यही सभी धाराएं, यही जुर्माना होगा। और कोई लिखी हुई बात को कोई प्रमोट करता हो, जानते हुए कि यह बात झूठी है फिर भी उसको प्रमोट करो, जैसे न्यूज़पेपर में कोई बात लिखी हो, मैगजीन में कोई बात लिखी हो, झूठी हो लेकिन उसको प्रमोट करता हो तो अभी मानहानि होती है। और इस तरह कोई अपराध करता है तो दो साल की सजा, जुर्माना और साथ ही साथ इसका जो मजिस्ट्रेट ट्रायल होगा, मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास का ट्रायल होगा। दोस्तों आज की वीडियो में हमने जाना सारे प्रोसीजरों के बारे में कि मानहानि कैसे होती है, मानहानि कब होती है, मानहानि कौन कर सकता है, मानहानि का कौन मुकदमा दायर कर सकता है, सजा का क्या प्रावधान है, इन सारी बातों को हमने इस वीडियो के अंतर्गत जानने का प्रयास किया नए कानून के अनुसार। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आए तो आप like कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए आप चैनल पर बने रहें। चलो दोस्तों मिलेंगे।